वेल्कम उरिगामे में मेहुल कुमार पावनगर से आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज हम एक बहुत सुंदर बॉट बनाएंगे और बच्चों के लिए बहुत अच्छा खिलोना है आए इसके लिए हम यह आधा है यह स्क्वेर पेपर है इसको हम उपर फोल्ड कर देते है और उसको यह दोनों ऊपर वाले साइड मिलने के बाद मैं उसको प्रेस कर देता हूँ हो गया अब हम इसको खोल देते है फिर से यही चीजम इस साइड से दोहराएंगे और लेफ्ट साइड को पकड़के मैं राइट साइड पे लेके आ रहा हूँ और इसको बीच में से प्रेस कर दिया अब मुझे यहाँ पे यह प्लस का साइड होता है बीच में मैं एक पॉइंट रख देता हूँ और मुझे यहीं पे चारो कोने मिलाने है तो यह काम हम अच्छे से करेंगे मैं एक-एक करके बारी-बारी हर एक कोने को वहाँ पे लेके फोल्ड कर रहा हूँ और यह लास्ट वाला यह चारो कोने फोल्ड हो गए उसको अच्छे से प्रेस करने है और अच्छी से क्रीस बनाने है ठीक है तो यह हमने यह कर दिया अब हम क्या करेंगे यह जो है उपर वाला हिस्सा उसको मैं यहां से थोड़ी से जगा रख के इसको मैं उपर फोल्ड कर रहा हूँ यह थोड़ा सा रूलर मैंने रख दिया है और यह उसको ऐसे प्रेस कर दिया देखे, ऐसे होता है, ऐसा, ठीक है, और ये अच्छे से मैं फिर से फोल्ड कर देता हूँ, और ये ऐसा हो गया, वही चीज़ हम दूसरे पार्ट के लिए, नीचे वाले इसे के लिए भी दोहराएंगे, ये मैंने रूलर रख दिया, और थोड़ा सा इसा में नीचे फोल्ड क कर रहा हूँ, हो गया, अब ये हो जाने के बाद, मैं ये जो मेरा लाइन सेग्मेंट है, ये, इसको मैं पकड़ के यहाँ पैसे फोल्ड कर रहा हूँ, और इसको वापस कुल देते हैं, और यही चीज़ हम इस तरफ से भी दोहराएंगे, ये हो गया, ठीक है, अब देखे, इसको मैं ऐसे पलट रहा हूँ, और ये दोनों ऐसे पीछे, ऐसे, ऐसे मुड जाएंगे, और अच्छे से प्रेस कर लेते हैं, पूरा नीचे वाला बेज, अच्छे से प्रेस होना है, और ये हो गया, पीछे भी ऐसा कर दे, अब इसको वापस खोल देते हैं, जैसे वो था, अब मुझे पकड़ना है ये दोनों, ऐसे, ऐसे, ये दोनों है वो बीच में आएंगे, ऐसे खड़े हो जाएंगे, देखे, हो गया, फिर इसको अच्छे से प्रेस कर देते हैं, तो ये उपर वाला इसा हमको बहुत बढ़ करके बताता हूँ, इतना इसा में उपर फोल्ड कर रहा हूँ, और ये यहाँ पर मिलना है, हो गया, फिर यही ट्राइंगल में पीछे भी फोल्ड कर रहा हूँ, देखे, ऐसे, अब ये जो ट्राइंगल मेरा दिखता है, वो मुझे अंदर ले जाना है, इसके लिए मैं इसको खोल देता हूँ, और अच्छे से ये ऐसा, पूरा का पूरा, जो दिखता है वो, ऐसे फोल्ड कर देता हूँ, अब मैं, जो मेरी लाइन है, वहीं से उसको मैं फोल्ड कर रहा हूँ, और ये अच्छे से होने के बाद, इसको मैं ऐसे पकड लूँगा, देखे, ये जो है, ऐसे बीच में से अंदर जाना है इसको, और ये दोनों तरब से मैंने पकड लिया, इसको अंदर डाल देता हूँ, और अच्छे से फोल्ड कर रहा हूँ, ये हो गया, अब इसको मुझे ऐसे लाना है, ये दोनों पॉइंट को मिलाना है, तो मैं ऐसे लेके आ रहा हूँ, ये हो गया, देखे, पीछे भी अच्छे स से फोल्ड कर दे तो यह मेरा बहुत बढ़िया बॉट बन गया